दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे हमारे चुलबुल पांडे यानी Salman Khan की फिल्म दबंग से जुड़े बहुत सारे unknown facts और इसके boxoffice परफॉर्मेंस के बारे में। तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो पूरा देखते रहिए। Salman Khan की फिल्म दबंग जिस टाइम पर रिलीज हुई थी, उस टाइम पर इस फिल्म का क्रेज शायद आप सबको बहुत अच्छे से याद होगा। इस फिल्म ने boxoffice पर एकदम आग लगा दी थी और कमाई के पिछले सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए थे। खासकर से देश भर के सिंगल स्क्रीन सिनेमा घरों में तो लोगों की उस टाइम पर लाइन लगी हुई थी। और इस बात का साक्षी मैं खुद ही हूँ जो कि दो बार सिनेमा घरों में लाइन में लगने के बावजूद भी इस फिल्म की टिकट मुझे नहीं मिल पाई थी। और तीसरी बार बड़ी मुश्किल से लाइन में लगने के बाद ये फिल्म मैंने सिनेमा घर में देख पाई थी। मेरा तो फिर भी ठीक था, लेकिन मेरे ही पीछे लाइन में लगे मेरे एक दोस्त के पैर में उस टाइम पर सिनेमा घर में बहुत ज़्यादा भीड़ इकट्ठी हो जाने की वजह से एक सिक्योरिटी गार्ड ने उसके पैर में डंडा मार दिया था और बेचारे को घर आकर झंडू बाम ही लगानी पड़ी थी, तब जाकर उसका दर्द ठीक हुआ था। तो ये तो फिल्म से जुड़ी मेरी कुछ स्पेशल मेमोरीज थी। अब बात करते हैं इस फिल्म के बारे में। इस ब्लॉकबस्टर एक्शन कॉमेडी फिल्म को रिलीज किया गया था ईद के मौके पर 10 सितंबर सन 2010 को। फिल्म में हमें नजर आए थे Salman Khan, सोनू सूद, sonakshi Sinha, अरबाज खान, विनोद खन्ना, डिम्पल कपाड़िया और महेश मांजरेकर। और ये sonakshi Sinha की डेब्यू फिल्म थी। फिल्म को डायरेक्ट किया था अभिनव कश्यप ने, जिनकी भी बतौर डायरेक्टर ये डेब्यू फिल्म थी। अभिनव कश्यप बॉलीवुड के जाने माने डायरेक्टर अनुराग कश्यप के छोटे भाई हैं, जो कि गैंग्स ऑफ वासेपुर जैसी फिल्मों के लिए जाने जाते हैं। अभिनव कश्यप फिल्म दबंग के पहले सन 2004 और 5 के बीच में स्टार वन चैनल पर आने वाले टीवी सीरियल सिद्धांत जैसे टीवी सीरियल को डायरेक्ट कर चुके थे। इसके अलावा थर्टीन बी और मनोरमा सिक्स फीट अंडर जैसी फिल्मों के लिए डायलॉग्स लिख चुके थे। साथ ही सन 2004 में आई मणि रत्नम की फिल्म युवा में असिस्टेंट डायरेक्टर के तौर पर काम कर चुके थे। और सिनेमा की फील्ड से लगभग 10 साल तक जुड़े रहने के बाद उन्होंने फाइनली सन 2010 में फिल्म दबंग से बतौर डायरेक्टर अपना डेब्यू किया था। फिल्म को लिखा था अभिनव कश्यप और दिलीप शुक्ला ने और फिल्म को प्रोड्यूस किया था अरबाज खान ने। म्यूजिक था साजिद वाजिद और ललित पंडित का और लगभग 47 मिनट की लेंथ के गानों के सारे वर्जन्स को मिलाकर टोटल 10 गाने इसके म्यूजिक एल्बम में रखे गए थे। फिल्म का म्यूजिक एल्बम सुपरहिट था। इसको उस टाइम पर टी सीरीज ने लगभग 9 करोड़ रुपए में खरीदा था। फिल्म के सारे ही गाने सुपरहिट और एक से बढ़कर एक थे, जो कि उस टाइम पर फ्रिक्वेंटली सुने जा सकते थे। फिल्म के गाने थे मुन्नी बदनाम हुई डार्लिंग तेरे लिए, तेरे मस्त मस्त दो नैन, चोरी किया रे जिया हमका पीनी है और होड़ होड़ दबंग दबंग। इन गानों के लिरिक्स लिखे थे जलीस शेरवानी, ललित पंडित और फैज अनवर ने। और इन गानों में आवाज़ थी राहत फ़तेह अली खान, सोनू निगम, श्रेया घोषाल, सुखविंदर सिंह और वाजिद की। इनमें से फिल्म का गाना मुन्नी बदनाम हुई डार्लिंग तेरे लिए तो मास ऑडियंस के बीच में इतना ज़्यादा पॉपुलर हुआ था कि इस गाने को उस टाइम पर लोग शादी और ऐसे फंक्शंस पर बजाकर स्पेशली Salman Khan की तरह डांस किया करते थे। इस गाने के अलावा Salman Khan का ये अजीबोगरीब डांस भी लोगों के बीच में उस टाइम पर बहुत ज़्यादा पॉपुलर था। अब बात करते हैं फिल्म के बजट और boxoffice कलेक्शन के बारे में। तो फिल्म का बजट रखा गया था लगभग 41 करोड़ रुपए और इसने इंडिया में कलेक्शन किया था लगभग 141 करोड़ रुपए और वर्ल्ड वाइड में इसने लगभग 219 करोड़ रुपए का कलेक्शन किया था।
और ये उस टाइम पर बॉक्स ऑफिस पर एक ब्लॉकबस्टर फिल्म साबित हुई थी। इस फिल्म को उस टाइम पर 1900 स्क्रीन्स पर रिलीज किया गया था और ये फिल्म देखने उस टाइम पर लगभग दो करोड़ पचास लाख लोग सिनेमाघरों में आए थे और ये सन 2010 में बॉक्स ऑफिस पर सबसे ज़्यादा पैसे कमाने वाली फिल्म साबित हुई थी। सन 2010 में इस फिल्म के आसपास भी बॉलीवुड की कोई और दूसरी फिल्म नहीं थी। और दबंग के बाद उस टाइम पर बॉक्स ऑफिस पर दूसरे नंबर पर फिल्म थी गोलमाल थ्री, जिसने लगभग 108 करोड़ रुपए का कलेक्शन किया था और ये दबंग से काफ़ी पीछे थी। इसके बाद तीसरे नंबर पर फिल्म थी राजनीति, चौथे नंबर पर थी माई नेम इज खान और पांचवें नंबर पर थी हाउसफुल। और फिल्म दबंग को IMDb पर लगभग अट्ठाईस हज़ार लोगों ने 6.2 आउट ऑफ 10 रेटिंग दी हुई है। तो अब बात करते हैं फिल्म से जुड़े बहुत सारे unknown facts के बारे में। डायरेक्टर अभिनव कश्यप ने इस फिल्म की स्क्रिप्ट काफ़ी पहले ही लिख ली थी और वो उस टाइम पर इस फिल्म को बनाने के लिए प्रोड्यूसर्स को तलाश रहे थे। अभिनव कश्यप ने बताया कि उस टाइम पर कई सारे प्रोड्यूसर्स के ऑफिस में चक्कर लगाने के बाद प्रोड्यूसर्स केवल उनका नाम सुनते ही उनको ऑफिस से बाहर कर देते थे। एक्चुअली उस टाइम पर लोगों को लगता था कि अभिनव कश्यप अनुराग कश्यप के भाई हैं और उन्हीं की तरह फिल्म बनाने के बारे में प्लान कर रहे होंगे और वो प्रोड्यूसर्स अनुराग कश्यप की तरह बहुत ही अलग हटकर फिल्में बनाना नहीं चाहते थे। इस वजह से उस टाइम पर अभिनव कश्यप की स्क्रिप्ट सुने बिना ही बहुत सारे प्रोड्यूसर्स ने इसके लिए मना कर दिया था। और ये सब देखकर उस टाइम पर अभिनव कश्यप को लगा कि फिल्म के प्रोड्यूसर से पहले फिल्म की कास्टिंग को फाइनल करना चाहिए और शायद फिल्म की स्टार कास्ट को देखते हुए कोई प्रोड्यूसर इसको प्रोड्यूस करने के लिए तैयार हो जाए। और इसके लिए उन्होंने उस टाइम पर सबसे पहले अरबाज खान को मक्खन चंद पांडे के किरदार के लिए अप्रोच किया। एक्चुअली अरबाज खान को उन्होंने गेस्ट अपीयरेंस में सन 2008 में आई फिल्म जाने तू या जाने ना में देखा था, जिनका किरदार उन्हें काफ़ी पसंद आया था और उन्हें लगा कि अरबाज खान मक्खन चंद पांडे के किरदार के लिए एकदम परफेक्ट हैं। और जब अरबाज खान ने इस फिल्म की स्क्रिप्ट सुनी तो ये उन्हें बहुत ज़्यादा पसंद आई और उन्होंने पूछा कि इस फिल्म को कौन प्रोड्यूसर बना रहा है। तो अभिनव कश्यप ने बताया कि अभी तक इस फिल्म को प्रोड्यूस करने के लिए किसी का नाम फाइनल नहीं हुआ है। तो उस टाइम पर अरबाज खान ने इस फिल्म को खुद ही प्रोड्यूस करने की इच्छा जताई और अभिनव कश्यप तो फिल्म के लिए प्रोड्यूसर तलाश ही रहे थे। और अरबाज खान जब फिल्म दबंग से जुड़ गए तो ये स्क्रिप्ट उन्होंने आगे चलकर Salman Khan को सुनाई और फिल्म की ये स्क्रिप्ट Salman Khan को भी काफ़ी पसंद आई और अरबाज खान ने Salman Khan से बोला कि अच्छा होगा अगर हम खुद ही मिलकर इस फिल्म को बनाएंगे और Salman Khan इसमें लीड रोल प्ले करेंगे। हालांकि फिल्म की स्क्रिप्ट यूपी बेस्ड थी और जब तक अरबाज खान इस फिल्म से नहीं जुड़े थे उस टाइम तक अभिनव कश्यप फिल्म के लीड रोल में किसी ऐसे एक्टर को साइन करना चाहते थे जो कि देखने में थोड़ी यूपी टाइप का लगे। और इसके लिए अभिनव कश्यप के दिमाग में उस टाइम पर रणदीप हुड्डा का नाम था। लेकिन बाद में अरबाज खान की फिल्म से जुड़ते ही इसकी वैल्यू को और बढ़ाने के लिए Salman Khan को इसमें लीड रोल में साइन किया गया और Salman Khan के किरदार को थोड़ी यूपी जैसा लुक देने के लिए उनकी मूछें रखी गई थीं। हालांकि स्टार्टिंग में Salman Khan को लगा कि उनके फैंस अभी तक उन्हें केवल क्लीन शेव में देखते आए हैं और शायद मूछों वाले इस लुक में उनके फैंस उनको देखकर पसंद ना करें। उस टाइम पर Salman Khan के इस किरदार के लिए बहुत सारी अलग-अलग मूछें उनके ऊपर ट्राई की गई थीं और बाद में उनके इस लुक को फाइनल किया गया था। एक्चुअली इसके पहले अगर आपको याद हो तो Salman Khan की सन 2003 में आई फिल्म तेरे नाम में Salman Khan हमें एक यूपी के लड़के बने हुए ही नजर आए थे। एक्चुअली फिल्म तेरे नाम को भी एक टाइम पर अभिनव कश्यप के बड़े भाई अनुराग कश्यप डायरेक्ट करने वाले थे और अनुराग कश्यप की भी उस टाइम पर Salman Khan से केवल इसी बात पर बहस हुई थी कि उन्होंने Salman Khan को बोला था कि थोड़ी यूपी जैसा लुक रखने के लिए उन्हें अपने चेस्ट पर कुछ बाल उगाने पड़ेंगे। इसके बाद उस टाइम पर थोड़ी कंट्रोवर्सी हुई और बाद में अनुराग कश्यप को फिल्म तेरे नाम से बाहर कर दिया गया था। लेकिन फाइनली फिल्म दबंग में अनुराग कश्यप के भाई अभिनव कश्यप ने Salman Khan को यूपी जैसा दिखाने के लिए उनके चेस्ट पर बाल तो नहीं उगवाए थे, लेकिन उनकी मूछें जरूर लगवा दी थीं। इसके अलावा फिल्म में sonakshi Sinha को Salman Khan के रिकमेंडेशन पर ही साइन किया गया था। एक्चुअली Salman Khan ने sonakshi Sinha को एक फंक्शन में देखा था और उन्हें लगा कि sonakshi Sinha फिल्म के इस किरदार के लिए एकदम परफेक्ट हैं। लेकिन उस टाइम पर sonakshi Sinha का वेट बहुत ज़्यादा था और इस फिल्म के लिए sonakshi Sinha ने स्पेशली अपना वजन बहुत ज़्यादा कम किया था और तब जाकर वो इस फिल्म में हमें कुछ इस तरह से नजर आ सकी थीं। एक्चुअली इस फिल्म ने उस टाइम पर काफ़ी हद तक एक्ट्रेस के दुबले पतले और जीरो फिगर वाले लुक को चेंज करके एक्ट्रेस के लिए ये साड़ी वाला नया ट्रेंड सेट किया था। इसके अलावा अगर बात करें फिल्म की शूटिंग लोकेशन की, तो फिल्म में यूपी जैसा दिखने वाला ये पूरा सेट महाराष्ट्र के वाई में लगाया गया था और वहीं पर फिल्म के ज़्यादातर सीन्स शूट किए गए थे। एक्चुअली ज़्यादातर फिल्म मेकर्स अपनी फिल्मों में यूपी और बिहार जैसी लोकेशंस को दिखाने के लिए महाराष्ट्र के वाई में ही शूट करते हैं, जैसे कि प्रकाश झा ने अपनी फिल्म गंगा जल के बिहार वाले पूरे सीक्वेंस को महाराष्ट्र के वाई में ही शूट किया था, क्योंकि ऐसा करना फिल्म के मेकर्स के लिए थोड़ी आसान रहता है। इसके अलावा भी फिल्म के और भी बहुत सारे सीन्स महाराष्ट्र में ही फिल्म सिटी, फिल्मिस्तान स्टूडियो और मुंबई की ही कुछ आसपास की लोकेशंस पर फिल्माए गए थे। फिल्म के केवल एक गाने चोरी किया रे जिया को बाहर जाकर दुबई में शूट किया गया था। एक्चुअली इसी गाने में Salman Khan हमें डेजर्ट में एक एटीवी मोटरसाइकिल चलाते हुए दिखाई देते हैं। एक्चुअली इस सीन को जिस टाइम पर डेजर्ट में शूट किया जा रहा था उस टाइम पर वहां पर हवाएं चल रही थीं, जिसकी वजह से इस सीन को शूट करते टाइम पर sonakshi Sinha का दुपट्टा बाइक के पहिए में जाकर फंस गया था और अगर Salman Khan मौके पर बाइक का ब्रेक तुरंत नहीं लगाते तो sonakshi Sinha का काफ़ी बड़ा एक्सीडेंट हो सकता था। हालांकि sonakshi Sinha के बचने के बाद आगे चलकर जिस टाइम पर फिल्म का गाना मुन्नी बदनाम हुई शूट किया जा रहा था, तब इस गाने को शूट करते टाइम पर मलाइका अरोड़ा का जरूर एक्सीडेंट हो गया था। एक्चुअली उस टाइम पर इस गाने का एक सीन फिल्माया जा रहा था जिसमें मलाइका अरोड़ा एक रिक्शे पर खड़े होकर डांस करती हुई नजर आती हैं। तो उस टाइम पर इस चलते रिक्शे में मलाइका अरोड़ा का अचानक से बैलेंस बिगड़ गया और वो नीचे जाकर गिरी, जिससे कि उन्हें उस टाइम पर मामूली सी चोट आई और आगे जाकर दोबारा से इस पूरे सीन को शूट किया गया था। इसके अलावा फिल्म के इसी गाने को लेकर फिल्म के रिलीज के बाद एक काफ़ी बड़ी कंट्रोवर्सी भी सामने आई थी। एक्चुअली उस टाइम पर इस गाने में यूज किए गए वर्ड मैं झंडू बाम हुई को लेकर उस टाइम पर इमामी कंपनी ने कोर्ट में फिल्म के मेकर्स के खिलाफ एक केस दर्ज कर दिया था, जिसमें उन्होंने बोला था कि इस गाने की वजह से उनकी कंपनी के प्रोडक्ट झंडू बाम की वैल्यू कम हो रही है। हालांकि बाद में आगे चलकर इस पूरे मामले को केवल एक शर्त पर सॉर्ट आउट किया गया था।
जिसमें इमामी कंपनी ने फिल्म के मेकर्स को बोला था कि मलाइका अरोड़ा ऑफिशियली उनके लिए झंडू बाम का प्रमोशन करें। इस वजह से बाद में मलाइका अरोड़ा ने कंपनी के लिए एक झंडू बाम का एड अलग से शूट किया था। लेकिन एक्चुअली फिल्म का गाना मुन्नी बदनाम हुई डार्लिंग तेरे लिए, ये जो गाना था, ये गाना एक बहुत ही पुराने भोजपुरी फोक सॉन्ग से इंस्पायर्ड था, जिसके बोल थे लौंडा बदनाम हुआ नसीबन तेरे लिए। एक्चुअली अभिनव कश्यप खुद उत्तर प्रदेश के थे और वो चाहते थे कि फिल्म में एक गाना कुछ ऐसा रखा जाए। इस वजह से इस गाने को रिक्रिएट करके मुन्नी बदनाम हुई के नाम से फिल्म में रखा गया था। इसके अलावा अगर बात करें फिल्म के एक्शन सीन्स की, तो फिल्म दबंग में बहुत ही स्टाइलिश और बेहतरीन एक्शन सीक्वेंस रखे गए थे। एक्चुअली फिल्म के इन सारे एक्शन सीक्वेंस को विजयन और राजेश कानन ने डायरेक्ट किया था और इन दोनों ने ही इसके पहले Salman Khan की फिल्म वांटेड के एक्शन सीक्वेंस को भी डायरेक्ट किया था। इस वजह से अगर आप फिल्म वांटेड के और दबंग के कुछ एक्शन सीक्वेंस देखेंगे तो इन दोनों ही फिल्मों के एक्शन सीन्स में आपको कुछ कुछ समानताएं जरूर नजर आएंगी। हालांकि फिल्म के स्टार्टिंग में हमें जो एक फैक्ट्री में एक्शन सीन दिखाया जाता है उसको काफ़ी हद तक हॉलीवुड फिल्म ट्रांसपोर्टर से कॉपी किया गया था। इसके अलावा फिल्म के क्लाइमैक्स का ये सीन शर्लॉक होम्स की फिल्म से कॉपी किया गया था। फिल्म के गाने तेरे मस्त मस्त दो नैन के कुछ सीन भी 500 डेज ऑफ समर से एज इट इज कॉपी किए गए थे। इसके अलावा फिल्म में हमें छेदी सिंह के किरदार में नजर आए सोनू सूद का भी एक एक्शन सीन को परफॉर्म करते टाइम पर एक जबरदस्त एक्सीडेंट हुआ था। एक्चुअली फिल्म के क्लाइमैक्स में एक फाइट सीन Salman Khan और सोनू सूद के बीच में फिल्माया जा रहा था, जिसमें Salman Khan को जंप मारकर सोनू सूद के ऊपर गिरना था। एक्चुअली इस एक्शन सीन को Salman Khan के एक बॉडी डबल ने शूट किया था और सोनू सूद के ऊपर जंप करते टाइम पर उसका हाथ सोनू सूद की सीधी नाक में जाकर लगा, जिससे कि सोनू सूद की नाक फ्रैक्चर हो गई और उन्हें काफ़ी गंभीर चोट आई। लेकिन सोनू सूद को इतनी गंभीर चोट लगने के बाद भी सोनू सूद ने एक मामूली सा ट्रीटमेंट लेकर फिल्म के आगे के सीक्वेंस को शूट किया था, जिससे कि फिल्म के प्रोडक्शंस का पैसा वेस्ट ना हो। हालांकि फिल्म के ये सीन्स शूट करने के बाद बाद में जाकर सोनू सूद का प्रॉपर ट्रीटमेंट किया गया था। ये बात Salman Khan ने अपने खुद एक इंटरव्यू में बताई थी। हालांकि आगे चलकर जब फिल्म दबंग की एक सक्सेस पार्टी रखी हुई थी, तब उस पार्टी में Salman Khan ने सोनू सूद के काम से बहुत ज़्यादा खुश होकर अपने हाथ की घड़ी उतारकर सोनू सूद को वहीं पर दे दी थी। हालांकि Salman Khan खुश होने के टाइम पर ऐसी कई चीज़ें लोगों को देने के लिए जाने जाते हैं, फिर इस बात से उन्हें कोई फ़र्क नहीं पड़ता है कि वो चीज़ कितनी महंगी है। फिल्म दबंग को उस टाइम पर बेस्ट पॉपुलर फिल्म का नेशनल अवार्ड भी दिया गया था। इसके अलावा इसको छह फिल्म फेयर अवार्ड भी दिए गए थे। ये अवार्ड थे best film, best female debut, best music director, best action, best female playback singer और बेस्ट कंपोजर के लिए। और इस फिल्म की लोगों के बीच में इतनी ज़्यादा पॉपुलैरिटी देखते हुए आगे चलकर इसके दो सीक्वल दबंग 2 और dabangg 3 के नाम से भी बनाए गए थे। हालांकि इस फिल्म के दोनों ही सीक्वल ने कमाई तो फिल्म दबंग से ज़्यादा की थी, लेकिन ये दोनों ही सीक्वल लोगों के दिलों में वो जगह नहीं बना पाए जो फिल्म दबंग ने बनाई थी।
और आज भी जो बात फिल्म दबंग को देखते टाइम पर फील होती है, वो इसके सीक्वल को देखते टाइम पर बिल्कुल भी फील नहीं होती है। फिल्म दबंग का सीक्वल आगे चलकर तेलुगु में पावर स्टार पवन कल्याण के साथ गब्बर सिंह के नाम से बनाया गया था और तमिल में भी इसे ओस्थे के नाम से बनाया गया था। तो दोस्तों, ये तो बात हुई फिल्म दबंग से जुड़े बहुत सारे unknown facts के बारे में। आप लोगों को ये फिल्म कैसी लगी थी और अगर इस फिल्म से जुड़ी आपकी कुछ स्पेशल यादें हैं तो वो भी हमें कमेंट में ज़रूर बताइए। और अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो, मेरी मेहनत आपको पसंद आई हो, तो इसको प्लीज़ लाइक करके मुझे इस बात का जवाब ज़रूर दीजिए। तो मिलते हैं किसी नए वीडियो में किसी नई मूवी से जुड़े बहुत सारे unknown facts और ऐसी ही रोचक बातों के साथ।